अर्था कामस्तयोरासन शुखाय ग्रिय आदिकम अर्था भगविलास का स्वामागरे घर द्वार सबय सुन्दर थियो तर एवड़े शमस्षे आथियो आनन्द मन मा संतुष्टी थियो आत्मादेवलाई दुन्द लिलाई ता मन मा पने उपूरा संतुष्ट थियो आनन थे उल्लाई कुनाई समस्षे चाई जगड़ागर ना पाकाई थि कुराकाट ना पाकाई थि श्रिमानले माया गरे काई चाना घर मा धन धन्यादी आदी सबय चा अर्था अर्था चाहुदाई चाई भग्या समागरी चाहँदाई चाई शुखाया ग्रिया आधिकम् घर दॉरादी सबय शुद्दर चा सबय थोक ठीकति हुद तर आत्मादेवत तके थे शर्व वेद विशारत शवय वेद विशारत उनलाई एवड़ा अशन तुष्टी थिए मनमा शंतान भहेनन जव अवस्था ब्रिद्ध अवस्था भहयो तव शंतान का लागी अनेक प्रकार का पुण्य कर्माहरू गरना लागी दिन दुखी आदिलाई गाई प्रितिवी शुन आदि बस्त्र दान गरना लागी यस प्रकार धर्म मार्गमा धर्म मार्गमा भनेर परमार्थको मार्गमा इने शंतान प्राप्ति वाला पुण्य मार्गमा धनार धम धर्म मार्गेन ता भ्याम नितम तथा आपीच तियो धन प्राप्तिको मार्गमा लागदई गर्दा आधा धन शमाप्त गरे तरपनी न पुत्रो न पी वा पुत्री न छरा जन्मे न छरी जन्मे ततस चिंता तुरो व्रिशम अब ब्रामड बड़ो चिंता तुरो न लागे बड़ो चिंती तुरो न लागे किन सारा धन पनी आधि उदी शकाई शक्यो ब्रिद्ध वस्ता बुडे शकाल आई शक्यो न छरा जन्मे चे न पुत्रो न पी वा पुत्री न छरा जन्मे चे न छरी जन्मे चे एक दाश दु बिजोष दुखाद ग्रिहम तेक तुहाँ बनंगथा अवज ब्रामद देवाता बड़ो दुखी बाए दुखी बाए रा घर चाड़े रा बनंगथा बन तरफा लागे बड़ो बिरहमा बड़ो बिरहमा बन तरफा लाग दई गरता दीन को समयतियो मध्यान को समय मध्याने त्रिशितो जातस तडागं शम उपैई व्यान पित्वा जलम निष्णस्तू प्रजा दुखेहन कर्षितः घाम एकदमथियो मध्यान को समयतियो प्यास लाग्यो नजिक काई को तलावमा आई शंतानको अभआवने बड़ो दूखी बहएका कारण दूखी बहेका ठीम त्यो जती ब्यक्ति ची मान मशिक माल ज दूखी होदई कोई त्यथी ब्यक्ति मा की होदई जान्च थसन 아니고 महल धस्रीत च्याहक महल इसे दुखvid जान्च आनि दूखी हून्छा तब हाव शरीर में तिस से आलसी आउना लग्सा शरीर तिस से फकी ना लग्सा गलित हुन्ना लग्सा इनिधकि लगिस्यों आ आप दुख अलिए शरीर ला एकदम शुकायको раза को क्याई घड़ी पस्चाद तत्र इव शन्याशी कस्चित आगत है कत इव आट त्याँ एक जना शन्याशी महात्मा आई पुगे जब ब्रामड देवता बड़ो ठकीद भहेर एकदम गलेद भहेर एकदम दुखी भहेर मलेन भहेर पानी पिऊदई थिये एकदम ती संत महात्मा आले ती यतीले ती सन्याशीले एकदम बड़ो दुखा आतूर भाईको तियो शोभाब तियो अनुआर तियो देखे पचाडे पानी पी शाके पचाडे पानी पिएर जब ब्रामड देवता आले पानी पिए संसंगे तिया आउनवेक्दम इकदम शन्याशीले पनी थोरे जल ग्रहण गरे पचाडे लामु लामु शास फेर दई ती सन्याशी का चरणबा नमस्कार गरेर प्रणाम गरेर तत पस्चात चुप लागेर लामु लामु शास फिरर ती ब्रामण बशे पानी पीशे के बचाए तब ती यती ती सन्याशी प्रश्ण गर्णुँँच कथम रोदी शेहे बिप्र तोम का ते चिंता वली यशे ये ब्रामण दे बता, किन रोई राकेका चाओ, किन मलें चाओ, कियेको चिंता चाती मिलाई, किन चिंती चाओ ये श्तो भारी चिंता किये पर्यो? मला ये आपनु दुख को कारण बताओ किये कारण इस तो दुखा परियो माले के शयोगर न सक्षू कि यो शंत हरको मातम हरको शुवाब हो कसला दुखी देखेई बचाडे तीन हरको दुखा निवारान गरने सदय प्रयाश गर्शन किये कारण ले दुखी चाओ ब्रामण की वन्चन मन्दा किम ब्रवीमी रिशे दुखा म पुर्वपापयन संचितम दुखा किवा रहाऊना पुर्वपाप पुर्वजन्मा मा संचित गरे पाप expect ले दुखी चुँ अपनो पुर्वजन्मा को पाप बाँट संचित वाईको यो दुखा को कसरी मा बढ़न गरूं किम ब्रभी में मधि आप पुर्वजायस्तम कवश्णा पू कवश्णामू पभुण जते है इस प्रकार मेरो यो पुर्वजन्मा मा मा अफ़ेले शिंचित गरेको पाप बेद विशारद भाईका कारण कर्मा आधिको पंत सबय था थियो अब किये कारण दुखी छो भंदा मा अपने कारण दुखी छो मेरो पुर्वजन्मा मा शिंचित गरेको पाप अईले फल दिंदाईशा यसा ही कारण दुखी छो अब मेरो चिंता जनित दुख यो चिंता कसरी हजुर लाई बताऊं मेरो दुख कसरी बताऊं मैले मेरा पित्रियर लाई पिंड तरपण आधि दिंदापनी पित्रियर बड़ो चिंतीद भाईर लाम श्वास्तानेर बल्ल ग्राण गरनी गर्छां किनौ फचायड ता पिंड देनी पनी कोई छैना है तो पचायड ता हमले तरपण गरनी पनी कोई येस तो बाईयर बाईर बड़ो लाम शास्तानेरं बड़ो थकित्रा बड़ो मलेन दूखी वहेरा मैले दिएको तरपण पिंड आधि ग्रहण गर्छ म देवता आइवाम ब्रामर मैं ले दियेको दान प्रषन्न मनले श्तुमिंद श्तान का लागी मय्त दुखी छुँ एती मेरो जिवन शुन्य भाईको छा संतान का लागी एती दुखी छु मेरो जिवन एती शुन्य छा संसार नहीं मलाई शुन्य शुन्य लाग छा मत प्राण त्यागन का लागी यां आये को हू म आत्मा त्यागरनी विचारले आये को हू आत्मा दे ब्रामण बताऊंचन धेग जीवितम प्रजाहिनम बन्चन संतान हेन जीवन वियर्था छा धेग ग्रिहम चा प्रजाविन शंतान हेन जीवन दिक्कार छा शंतान हेन ग्रिह लाई पने दिक्कार छा जहां संतान नाई छाई नंत्यों ग्रिह लाई ग्रिह का सरी भ शंतान हीन धन लाई दिक्कारच देख कूलम शंत तिम्बिना तेस तो कूल लाई ने धिक्कारच जहां संतान हो देनन इस प्रकार शंतान नभय का कारण दिक्कार दैशन दिक्कार दैशन आपनो जीवन लाई मा जीवेत हुनूनाई दिक्कार चा दिक्कार दैशन आपनो घर लाई मेरो घर दिक्कार चा जहां संतान चाईन दिक्धनम मेरो धन लाई दिक्कार चा मेरो शेस पस्चाद भोग गर देने कोई छाईनें अनि धिक्कार छा मेरो कुल लाई किन मने म उपरांत ते कुल को क्रिती राखनर कुल का पित्री हरलाई तरपन दिने एक जाना वारिष्पनी छाईनें धिक्कार छा एस तो जिवन यह प्रकार बार बार आफलाई धिकार छन म जुन गाईलाई पाल ने गर्छु पाल्यते या मया धेनू शा बंध्या शर्वता भवेत जुन गाईलाई पाल्चु ती गाई शर्वता श्नदै बाजी रणचें तिनले बाच्चा बाच्चे जन्माऊ देनन यो मया रोपी तो ब्रिक्ष्या शोपी बंध्यात्म वास्रहेत जुन मैले ब्रिक्ष्या रोप्चु तेसमा फल फुल लागदैनन मेरो घर मा जो फल आउँछा त्यो पनी छीटै शडेर जानी गर्चा गलेर जानी गर्चा इस तो अभागी छु पुत्र हें छु माँ बाचेर पनी के गरू मैले यो जीवन ले राखेना की मतो जीविते नमेहे मा बाचेर पनी के गरूं वेरो जीवन ब्यकार छा यस प्रकार ब्रामण दुखले ब्याकूल भायर अब ती सन्याशी महात्मा को अगाडी ग्वा ग्वारून लागे छाती पिठी पिठी रून लागे ती यतिवरको र करी यशे करुणा ले अभिवूत भाई ती महात्मा ती यति वहरको रिदए बड़ो करुणा ले भरीयो यग जो योग निष्ठ थिये एकदम योग मा अवस्ति ती योग निष्ठ तुरुंत ती आत्मा दे ब्रामण को निदारको रेखा हेरेर सारा बृत्तांत बुजेर बिश्तार पुर्वग भन्न लागन भयो मोंचा ज्यानम प्रजारोपं बलिष्ठा कर्मणो गति बिवेकं तुशमा शाध्य तियजा सम्षार बासना निदार को रेखा पण्न भयो भाग्ये को रेखा पण्न भयो अनि भन्नों चे ये ब्रामड देवता प्रजा प्राप्तिको यो मोह तुरंतै तियागी देव प्रजा प्राप्तिका लागी एत्रो मोह तिमिले न राख कर्मको गति बडो प्रबल छा बलिष्ठा कर्मणो गति ही कर्मको गति बडो नई प्रबल छा बलिष्ठा चा बलवान छा एश काहनन तिमीले के गर बिवेकम तु समा साध्य बिवेक को आस्रे लिवर सम्षार वासनाम त्य जह सम्षार को बासनलाई त्यागी देव सम्षार प्रतिको बासनलाई त्यागी देव ये विप्रवर मैले तिमरु प्रारब्द प्रारब्दम तु बिलो कि तम तिम्रो प्रारवद मैले पणे तिम्रो प्रारवद मैले देखें शप्त जन्मा वधी तव पुत्रो नईव चा नईव चा यो जन्मा मा मात्र है ना साथ जन्मा सम्मा तिम्रो पुत्रों दैना साथ जन्मसम्म तिम्ले कुने शंतान शुख प्राप्त गर्न शक्दैनौ पूर्व काल्मा राजा शागर एवं अंगले शंतान का कारण कदी दुख पाऊनौ परेको थियो तेस्तो दुख पायेका चैना उत्यमी खुशी हौँ हे ब्रामण दे बत्ता कुटुमी आदी सवय को आश छोड़े रर्शे रे मुंचाद्य कुटुम्बाहा शाहम सन्यासे सरवता शुखं सन्यास ग्रहन गरा किने बने सन्यास में सवय प्रकार को शुख चा सन्यास में सवय तकी प्रकार को आनन्न चा अबब विडिति को बिव चाली बष्टाउं चाएच ब्रहहन न जब की क्वड़े ब्रामण शुख च्छ अमी जश्ता अलपज्य बुद्य अलपढुद्य मंधबुद्य मंधब०्य बद्यमं मन्धभाग्य होला ही इन तुख शुच्चर दु पुत्रम दही बलादपी बल पुर्वक ढांटेर चलेर पुत्रम दही बल पुर्वक ढांटेर चलेर शमश्याना पारेए और आत्माँ त्या करने को को बेखती जब माया द्वारा बुद्धि मोहीत उन्चा नि अथ जब लोब लालसा आदी द्वारा बुद्धि ब्रह्मित उन्चा नि नि दिद्टियव आस्कार दोस्रो शुर्य शमानी ज्यानी महात्मा आत्मादेव ज़ता प्राम्मर्ड तकी किम बनने लाँचा के प्रतिवार थिवेक्व तक जोने पृहिता प्रावत्अ धिषल्साहांच वह benutgeneration पुत्र आधि श्थ्थरिएधियो स्थुर्ण रुप्सक रुपी गहर चोड़े रुट मला ये शुषक ये बही से शुषक अ भाही तेस्तो शुषक करूं कहा शुखा है सुखे को काफ़े को ठुट मती 혼자 सुगा है अग्यास भत निरस सर भात सरो तानी योग हो जो आगा है तैस का साय पेषान कि बचार गािया ती सपता एन माहाथमा यति करें जबड़े और बहुंद कि आरी और दोड़े और इसमनाय को भुर्यास के अवलु तबepend попроб vendor पूत्र शमन्वाइथा लोकमा सरश भनेकुथ त्यों सन्यास्त निराशो सरश भनेकुथ पूत्र पूत्र समन्वीथा छरा नादी आदीले भरिपूर्ण ग्रियस्त आश्रमपो होता आतमा दे ब्राम्मण को मती शरी ब्रष्ट भयो बिचार शन्याशे माहत्माला कोता रस्पाइन चा बनर शिकावन लागे। कि वास्तविक रस्त छुरा नाती आदीले भरी एको घर होस। इस्त्री आदी शुखप्राप्त होस। बनर उबदेस्ते न लागे। उल्टो। ब्राम्मणको एस्तो आगर देखेरती तपोधन विचार गर्शन्याशे में लेखेको मेटाउने हठ गर्दा कती कती कत्रा कत्रा समस्या भहे। राजा चित्रकेतुले कत्रो कस्ट उठाउनु पर्यों। चित्रकेतुले गताह कस्टम भीदिलेख अविमार्जतान। नएश्याशिश्चुखम पुत्राध्याथा पुत्राध्याथा अथा दैवह तो धमह। अथो हटेन युक्तियशी यार्थिनम किम बदामिहं। जो बिदाताले लेखेर पठाएका छन्नी। जो धेल्वलाइ मेटाउन खता न खताऊन खता चित्रकेतुलाइख येवह थाचर तीमलाइ… चित्रकेतु हर्षषक नाम गरे कृष्णतान। इस एश कारण दयवले जो उद्वले प्रारब्द देर पठा अप drukए को छीत्रान। दयवले जसको उद्वलाई किल्ची दी शके, कुल्ची दी शके, छोड़ दी शके, त्याग दी शके, त्यो पुरुष को, त्यो पुरुष ले पुत्र प्राप्त गरेरा पनी, शुख कसरी प्राप्त गरना सक्षा, तिमले बड़ो हठ लगारा बसे आचु, यह हठ भगवान प्राप्ति मा लगाए, य योग शाधन मालग आये, किये गर्न शकिन छाए? द्रिष्ठांत यवड़ा याद आयो, कि जो दाइवले लेखेको छा, जो प्रारब्धामा लेखेको छा, तेलाई जवर्जस्ते परिवर्तन गर्न खोजो भने, की होंछा? कुस्तो फल प्राब्ति उन्छा, यह चित्र केतुको उदाहराणत दीने आलनु बहो, ती आतमा दे ब्रामन लाई, शंत महातमा ले, शन्याशी महातमा ले, कुसरी चित्र केतुले ते व विदाताले लेखेको खुरालाई, परिवर्तन गर्न खोजो दा, कत्रो शोक उठावन परिव, कत्रो दुख भाउगन परिव, एक राजा, बड़ो धर्म निस्ट राजा, धर्म परायन राजा, और उनका मुख्य मंत्री बड़ो ज्यानी ज्यतिस, उन्ही जन्म को समय मा, तारा मंडल हेररा ब्यक्तिको सारा बहविश्य बताई देना शक्ते, तो त्यसका लागी जाथको चीना पने बनाई राखने पर देन्थियो, एसा हेरेरा बताई देन्थियो, तारा हेरेरा इचंद्रमा को इस्तिती हेरेरी मताई देन्थियो,oplealed ज्यतिस को घरमा उन्हाई उत्तारादिकारी प्राप्तवा चोरो जन्मियो चोरो जन्मदाको मुर्त विचार गरता जस दिन चोराको विभाह हुन्छा जुन दिन चोरो ग्रियस्ता आश्रम मा प्रभेश गर्छा त्यो दिन चोरो अंदो हुन्चा आखाले देखना सकते हैं तेस्त दिन बाठ चोराको आखाको ज्यति गुम्छा और प्रिताको मृत्ति हुन्छा यो जब देखे भ巾 विश्ये छोराको बड़ चिंता आतुर भई अब छोराको बिभा नुन गर्दिव बंभशको शरीदः बडचा बिभागर दीवाम जाना आतमाथ्या गर्नों समानों नि भई किन छोराको मृत्यों को मुर्तमा छोराको नेत्रको ज्यती गुम्छा र अपनों मृत्यु उन्छा यो बड़ो असमंजस परिस्थिती भायो विभा न गरम अमयले गर देनना वनेर मात्रा इन वना भेर छोरो ले पन टेरनो पर के शमय पस्चात दुचार वर्ष पस्चात राजा को घरमा राजा निशंतान थिए ती निशंतान राजा बड़ो उद्यम पुर्वक बड़ो उद्धाग पुर्वक छोरी को जन्म भायो राज कन्या को जन्म भायो जन्म को शमय मा नच्चेत्र विचार गरे तिनैं मुख्यमंत्री जोतिसले कि जो ब्यक्तिको इ राज कन्या संग विभा होंच त्यो ब्यक्तिको राज योग तेई दिन बाट खुरापास्ती दिमाग लगाउन लागे जो तीसले कसाई गरी मेर छोरागो भिये यो राजा को छोरीशन कर देन पाए आखाई न देखे पने कमशेकम राजा उन तेओ छोरो तेस पचाडी किना वा संचार एरी राखनो परो संचार देखाऊने आशे पाशे अरवटे भरवटे ट्रन्नाई पाई आलचा तेस पचाडी राजालाई कि भने बने राजकुमारीको ग्रह गोचर तेत्ती ठीक छही न इनको बिभाहा चे बिशेश इसा आबले गरनो परचा जब इनको बिभाहा योग्या उमेर उन्छा बिभाहा योग्या उमेर भःपचाडी इनलाई योडा बाकसमा शूनको बाकसमा हालेर बंद गरेर समुद्रमा बगाई देनु परचा आउशीको रातमा रत्यों काल रात्रीमा जसले इनको यो बाकस फेला पारे रा बाकस खोले रा पईलो दर्शन इनले जोश्को गर्छेन ते इसमा बिवागर देनो परच तवमात्र इनको ग्रह गोचर मेठींच अन्ने था कुल नास कोची इयोग परियाच कुल नास होंच तपाइक अन्ने था एती बने पचाडी विचार राजा को सातो पुतल गया यत्त्रू उद्धम पस्चात प्राप्त बखो छोरी चोरी काई कारण कुल नास होनी बढ़नत कुल बड़ाउनलाई बल्ला येवडा संतान जन्मेको येन कारण कुल नास बढ़नत समस्या बढ़न राज्य नास बढ़न कई च्योटिसले सारा व्रित अंत बनन शुनाय येश्ट येश्ट बाकस बनावनी योगर नी को कर नी अनी बाकस मा पोको पार्नी राह उशीकुर आतम बगाई दिनी अब आफु अपू एता बचावन बगाउन अफु एता बचावन लागवन लागे वन्य उता तो बाकस कोले निकालनी शकारण की बंचनत बंदा अव गर उता विवाको तैरी बनी गरनु पर एस्ती शुकुमल शुकुमारी बखर नवयोवन मेरी तो चोरी समान एस्ती कन्यालाई बाकस मालर समद्रमा बगाको माईले का एर न सक्षू का माईले यो देखना सक्षू ते पर मेरमच उननी बनेरा अपने गर तरफला आगे। गहरमा गये एकदम उत्तम शाइत मुहृता निकालन यो समद्र के جए वागा ऌने बाकस मुहृतार उनसकुमाम हानी समान उननी इशाबलाय निकालनो पर। तो मुहृता एकदम साइत निकालनेरा तो साइत मनाamation क्य हाग अगाड़ी एकाद गंटा अगाड़ी समद्र बाड़ चे तियो आईपुक्स बगदई आमधाखेरी बननी करीब गरीब तियो समय अनुमान गरे रहा तत पस्तात उनी घर गए तेया सबय तयहारी गरे बिभाहा का लागी जोतिशिय गड़ना अंचार केके गरता सबय वंदा कम आनियोंच तेय तेय सबय थक मिलाए रहा एकदम सा तोड़ा ढ़काले योगता मंडब बनार सा तोड़ा ढ़कावाड बित्र लगेर ब्योलो टक्क तयार पारे राखे छोरोलाई अनि एता समद्र को तीरमा राजाले मलाई विशेश उपाहार पठाम दैशान यस्तो यस्तो शुन को बाकस आम दैशा तेयों समातेर टक्क मेरा घराले राउनु वनेरा मांचेरू लगाई उता राजा ले भने अंचार जोतिशले भने अंचार स्वामद्रमा बाकसमा छोरीला यहालेर उत्याईद दे नजिकई कुने राज्यमा यहड़ा राजा का साथ भाई छोरा सबय वंदा कांचोले बिचार गरे छन यह सई बनी यहां बसे राज्जे तक अईली पाँदेना साथ जानात दाजु छनु दाजु भाई बीच एवडा दुईटा भए एपेर देपेर चेपेर जसरी हुंचा योग्यता का आधार्माने राज्जे लेन शकिन त्यु उनको नम्मरत सबई थो जे जे उद्धम गरेन साथाउ नमर मा बल्ला पालवाउंचा राज्जे चलाउनी यह कारण मा स्वामर्थे वांचु शामर्थे ले युक्तव्यत्ति मा किने ये यो राज्जे का लागीची मरीमेटर बसनी और फेरी छेउचाव काई कुने राज्जे आक्रमान गरम दाजु आरले अंजला जित ती राज्गुमार चाई सरकस का बड़ो स्वखेन जनवार रुज नचाउनी और नी गरनी काम काची बड़ो स्वखेन तेसकार न दुचार अड़ा जनवार शनवार पनी डुंगा त्यो जहाज मा हाले रह उनि निश्की रात्री को समय मा बगा कु शमद्रमा आंशिर जान जहार भाड तेको बगार अचे अंत शन पकश कता पुरीया इद्यो तुच राज्गुमार को जहाज जुन मार्ग आँग अउदेः तियो अउनि मार्गमा अली पौर एवडा बड़ो सुनवल रंको सुन को बगाश बगदई आई गो देखे राज्गुमार का सिपा कि जसले यो बाकस खोले राजकुमारी ले जसलाई पोईलो पटक हेर छिन तीशंग राजकुमारी को बिभावा उन्चा बने तेश्पसाडी एस्तो शुचना सत्या मांचे बाकस उठार ले राव बाकस उठार ले गए खोले खोल दाखेरी वित्रत शुकन्या एकदम अरिकालाई तो छुट्टाई कोठा आदी सबय को ब्यवस्तागरनी पर त्यो जाहाज मां कोथा किये ब्यवस्तागरनी जनवार को बड़ो शुखेन बड़े मांको भालु बोखेरा इंड़े राजकुमार तेयां उसमा त्यो एवड़ा कोठा खाली चा ती सबब जनवार कोठा तो देवा ड़्या युखेन भालु बौश्तागर सो在 खाली मां depends on in theanka bench आण तयों राजकुमारी आगो बख्षामा तियो भालुलाइ प्याक गरेर अरर्यर समध्रमा हुर्याइएदी शमध्रमा हुर्याइएदी एता राजकुमारी ले राज़्कुमार ले आपनो राज्यमा लिरगईन उता बिचारा जोतिस लाई तनाव स बाकस आइपुगदाईने एता मुहरत शिद्धिने लागी शको बड़ो टाडबाट बाकस आको देखी शिद्धिलाई अतार अतार समात्यर गरेर लिर गई बित्र बालु रिषले गार गार गुर गर दाइछा जोतिस की बन्चन बन्दा राजकन्या बन्याता राजकन्या पुर्याई एक्दम अब शमय मुहरत शिद्धिने लागी शकेगो थियो सरा-सरमनडप मा लेर गईर जसाई खोले त्यो रिषको जोक मा बालुले पहला तम अंखा कागी अनिस्खी ननी गरि तुँ जोतिसको चरोलाई जापड़ बचाह यो गार थियो जहा आरजकाम मे दोनRAY चरे अलकों भाही शरमनागियो जो प्राराभ्दम लेखे रेया है जबर Ja 연सky तिलल परिवर्तन जो 30 जो तिस आचार इविचार अंतीम सासली तै विचार गर गर लाये चान, जो राजा की कण्या हो राज की कण्या राजा ग्रिहम राजा को कन्या तो राजा को ग्रिहमा पुगी हालें। अर्था तो जोर जहां पुगनुपर ने एथो चित जहां उनको प्रारब्द अंचार को इस्थान हो तेहीं पुगी हालें रहें कि बल मृतिवे लाइं म्हा आफ़ेले बडो सज शजावड़कर रह बडोव शरमले बडो पराक्रमपुर्भक मृतिवे गहर्मा ले अरे प्रारब्द म्हा आफ़े शत्तेशावेद गरी कार करू को महा बंदी ने पर आफ़ें समय पूरा कमसे कम छोरागो बिया नहीं गरते ना बने राख्या बाई बने बाच्छिन त्यों कि अधिना मौ आफईले अनेक उपाये लगारा प्रारब्द लाइसे जो प्रारब्द बस लेखियरा आएको कुरा आशा ते लाइसे पुरा गरे रही छड़ी मा आफईले अरथात जो प्रारब्द मा च्थ या एको कुरा बताँ दए हो नोंच ती ऐती बर जो सन्झ्यासी महातमाले आतमादेवलाई अस्तरि प्रारब्द मा चो प्राप्प्यच तेसको बिपरीत बहर इस्तरि लागनाले कुनै प्रकारको शुख प्राप्ती हो दएना किवल, किवल, किवल हनी मात्रे प्राप्त होंच इस कारण जो प्रारब्दमा लीर आयेको छ एलाई जवर्जस्ती इसको प्रतिकुल कुने फलको आकंच्या राखनू भनेको शोक को मोह को, भय को दुख को कारण हो ब्रामड देबता इस कारण अन्नावश्य को रूपमा येसरी हठ बादेर येसरी बाल हठ लागेर बाल हठ लगाएर शंतान मागनो शर्वता उचित चाईन इस प्रकार अनेकी साबले शम्जाउद योन होंच ति ब्रामड देबता आलाई कि जवर्जस्ती इसरी प्रारबध को विरुद्ध जानो वन्ना आखेर जन्मशं मो तकाईको शंतान को योग शै affirm ति यो गिहा असरो मादे ने छोड़े र बन मा जानुष इसरी हरी को भजन मा लांगनुष हरी कतास रवन मा लांगनुष हरी को चिंतन मा लांगनु Ub시죠 इस प्रकार बार बार अनेक इसावले ती यतीले शम्जावन प्रयास गरनुँँछ अनि बार बार इ आत्मादेव हैने मतपाई का अगाड़ी मर्दिन्चु मतपाई एक दम अपहत्ति अगर अरा लागे का छन जसरी बनी छोरो चाई